दोस्तों, अदानी ग्रुप की बात करें तो आज बहुत ही जबरदस्त तेजी देखने को मिली है। लगभग सभी शेयरों में बहुत ही शानदार तेजी है। पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन से बहुत ज़्यादा गिरावट हो रही थी, कल तो बहुत ही भारी गिरावट हुई और पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन में ही मार्केट कैप में बहुत बड़ा इनके देखें तो लॉस हुआ, करीब 48,000 के बीच का मार्केट कैप कम हुआ था। लेकिन अब आज रिकवरी देखने को मिली है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि अदानी ग्रुप की तरफ से दिया गया है बहुत बड़ा जवाब। अदानी ग्रुप के ऊपर एलिगेशन लगाया गया था कि उन्होंने जो पिछले दिनों अपने गिरवी शेयरों को छुड़ाया गया वो जानकारी दी गई वो गलत है। यानी उनकी तरफ से एलिगेशन लगा था कि अदानी ग्रुप की तरफ से बड़ा चढ़ा के बातें कही जा रही है जबकि कोई गिरवी शेयर नहीं छुड़ाए गए। लेकिन अब यहाँ पे अदानी ग्रुप की तरफ से इस पूरे मामले में जवाब दिया गया है, वो क्या है उनका पूरा जवाब वो जानने की कोशिश करेंगे और जिसकी वजह से माहौल पॉजिटिव बना है। दूसरी तरफ देखें तो कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे जो बड़ी बात है कि पिछले कुछ दिनों से लगातार तेजी बनी जब जीक्यूजी पार्टनर ने यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन उसके बाद में जब स्टॉक बहुत ज़्यादा बढ़े, कुछ स्टॉक तो डबल हुए कुछ समय में, उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई और उसके बाद लगातार एलिगेशन भी लगे, उसकी वजह से भी यहाँ पे गिरावट हुई। अब फिर से एक रिकवरी होनी शुरू हुई है। अब यहाँ पे सरकार की तरफ से भी एक बड़ा जवाब दिया गया है अदानी ग्रुप को लेकर, क्या है उनका जवाब जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, क्या इस समय अदानी ग्रुप में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है? क्योंकि रिस्क के साथ में देखें तो यहाँ पे रिस्क रिवार्ड भी जब जुड़ा हुआ है, यानी जो रिस्क होता है वहीं पर रिवार्ड भी होता है बड़ा, लेकिन फिर भी अदानी ग्रुप में इस समय कदम फूक फूक के ही रखे जा सकते हैं। सबसे पहले अगर हम अदानी पावर लिमिटेड की बात करें, स्टॉक इस समय 182 के आसपास है, 4.80% की शानदार तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है और ये अभी लगभग पौने ग्यारह के आसपास का टाइम है। पिछले दिनों लगातार लोअर सर्किट भी लगे। Adani ports and special economic zone की बात करें, स्टॉक इस समय 620 के आसपास है, 4.60% की शानदार तेजी है। कल काफ़ी बड़ी गिरावट हुई, उसके बाद में एक बड़ी राहत देखने को मिल रही है। अदानी इंटरप्राइजेस की बात करें, 1693 के स्तर पे 5.77% की जबरदस्त तेजी यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। अदानी विल्मा लिमिटेड की बात करें तो 379 पर है, 3.08% की यहाँ पर भी तेजी देखने को मिल रही है। कल लोअर सर्किट लगा था। अदानी टोटल गैस की बात करें तो 910 के आसपास स्टॉक है, पॉइंट जीरो वन वन परसेंट की मामूली सी तेजी है। यहाँ पे कहने को गई है सिर्फ अभी ग्रीन है, तेजी यहाँ पे अभी बनी नहीं है स्टॉक के अंदर, लेकिन जैसे जैसे ट्रेडिंग बढ़ेगा आगे तेजी बन सकती है। अदानी ट्रांसमिशन की बात करें तो 1013 के आसपास स्टॉक है, पॉइंट वन जीरो परसेंट की गिरावट है। ये अकेला स्टॉक है जहाँ पे मामूली सी अभी हमें थोड़ा सा रेट दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे ही ट्रेडिंग आगे बढ़ेगा हो सकता है ये भी फिर से ग्रीन हो, क्योंकि सभी शेयर तेजी से आगे बढ़ने शुरू हो चुके हैं। अदानी ग्रीन एनर्जी की बात करें तो 939 के आसपास स्टॉक है और पॉइंट फोर थ्री परसेंट की यहाँ पर भी तेजी है। एसीसी सीमेंट की अगर हम बात करें तो 1643 के स्तर पे 1.84% की तेजी है। अगर हम बात करें अंबुजा सीमेंट की तो स्टॉक 364 पर है, 1.63% की यहाँ पर भी तेजी देखने को मिल रही है। एनडीटीवी 179 पर है, 3.33% की तेजी है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि 10 में से 9 शेयर अभी इस समय ग्रीन में ट्रेड करते हुए आपको दिखाई देगा, सिर्फ एक शेयर है जहाँ पे आपको रेड दिखाई देगा। अब ये जो पूरा मामला बना, गिरावट कल भारी हुई, इसके पीछे क्या दी कैन ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी और इस रिपोर्ट के बाद भारी गिरावट देखने को मिली। दी कैन ने जो रिपोर्ट पेश की उनका कहना है कि अदानी ग्रुप ने कहा है कि उन्होंने 2.15 बिलियन डॉलर का लोन चुका दिया है। अब अदानी ग्रुप के 2.15 बिलियन डॉलर के शेयर बैक कर्ज के कंप्लीट रीपेमेंट के दावे के बावजूद रेगुलेटरी फाइलिंग दिखाती है कि बैंकों ने गिरवी रखे शेयरों के जो प्रमोटर के शेयरों को बड़े हिस्से को अभी रिलीज ही नहीं किया है। इससे संकेत मिलता है कि कर्ज पूरी तरह से नहीं चुकाया गया। यह बात इन्होंने आप देख सकते हो कही और इसको इकोनॉमिक टाइम में ये रिलीज भी हुई बात। तो यहाँ पे एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया गया कि जो अदानी ग्रुप कह रहा है कि उन्होंने 2.15 बिलियन डॉलर का जो शेयर है वो गिरवी शेयरों को छुड़ा है, तो फिर वो शेयर अभी क्यों नहीं छोड़े गए, यानी जो बैंकों की तरफ से गिरवी शेयरों को रिलीज क्यों नहीं किया गया। इसका मतलब ये जो बातें कही जा रही है इसमें सच्चाई नहीं है। इस रिपोर्ट में दावा किया गया था कि आंशिक रीपेमेंट के जरिए केवल लोन अमाउंट को घटाया गया है, पूरा लोन नहीं चुकाया गया और इसी वजह से गिरवी जो शेयर है अभी भी बैंकों के पास रखे गए और ये कदम इसीलिए उठाया गया ताकि जो गिरवी शेयर है उनको बचाए रखने के लिए बैंकों की तरफ से कोई कार्रवाई न की जाए, इसीलिए उन्होंने थोड़ा-थोड़ा करके सभी लोन के रूप में थोड़ा सा उन्होंने पेमेंट जरूर चुका है, लेकिन अभी भी जो पूरी तरह से उन्होंने शेयर को गिरवी शेयरों को नहीं छुड़ाया है। लेकिन अब इस सवाल के जवाब में अदानी ग्रुप की तरफ से एक लेटर दिया गया, एक्सचेंज को जानकारी दी गई है। अभी जो एलिगेशन लगा है इसके जवाब में अदानी ग्रुप की तरफ से अदानी ग्रुप के CFO जुगसिंदर रोबी की सिंह की तरफ से एक बड़ा जवाब दिया गया है। मंगलवार को उन्होंने जो एक्सचेंज को जानकारी दी उसमें कहा गया कि जो गिरवी रखे शेयर के बारे में जो आंकड़े हैं वो ये क्वार्टर जो खत्म होगा उसके बाद में ही पता चलेगा और उसके बाद में सारी की सारी जो चीज़ें वो साफ हो जाएगी। यानी उनके हिसाब से ये जो जानकारी है नई जो हमने गिरवी शेयर छुड़ाए उसकी जानकारी आने वाले क्वार्टर फोर में पता चलेगी, उससे पहले यहाँ पे कोई भी आपको क्लियरिटी दिखाई नहीं देगी। उन्होंने कहा कि मौजूदा आंकड़े के समूह के बयान से मेल नहीं खाने के बारे में स्थिति स्पष्ट करते हुए कहा है कि समूह ने अपने बयान में कहा है कि उसने शेयर के आधार पर लिए गए 2.15 अरब डॉलर के कर्ज का भुगतान कर दिया है। और सीएनई रिपोर्ट में कहा गया कि जानबूझकर ये गलत तरीके से बयान को दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हो कि अभी फिलहाल ये जो कहा गया है कि 12 मार्च की घोषणा से शेयर बाजारों में उपलब्ध सूचना से मेल नहीं खाती, तो ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि आने वाले समय में ये जो क्वार्टर फोर होगा उसमें सारी स्थिति क्लियर होगी। हमने बिल्कुल कर चुका है और हमारे जो शेयर है हमने उसको छुड़वाया भी है और रिलीज किए गए हैं, लेकिन ये सारी जानकारी जो है वो एक्सचेंज को इस क्वार्टर फोर के बाद मिलेगी। तो ये जिस तरह से भ्रमित करने वाली स्थिति बनाई जा रही है ये जानबूझकर किया जा रहा है। सबसे बड़ा उन्होंने इल्जाम लगाया है CFO की तरफ से कि उनको भी पता है कि ये जो सारे के सारे आंकड़े हैं वो क्वार्टर फोर के बाद में ही रिलीज होंगे और वहीं पर सारा का सारा सुधार हो गया। उनको जानकारी होते हुए भी जानबूझकर इस तरह से गलत, गलत तरीके से बयान दिए जा रहे हैं। तो ये अभी आपको वेट करना होगा क्वार्टर फोर के जब तिमाही के जो आंकड़े आएंगे उसमें ये सारी की सारी स्थिति साफ हो जाएगी। और हमने कर्ज लौटा दिया है और हमारे जो शेयर है वो भी हमारे गिरवी शेयरों को हमने छुड़ाया है, लेकिन ये सारी जानकारी अभी आने में समय लगेगा। लेकिन जो इल्ज़ाम लगाया वो बिल्कुल गलत है। हमने जो जानकारी दी वो बिल्कुल फैक्ट के आधार पर है और हमने अपना 2.15 अरब डॉलर का कर्ज चुकाया है और उसके बदले में हमारे गिरवी शेयर को हमने छुड़ाया भी है। तो एक बड़े जवाब के बाद जो आप देखें जवाब दिया उसके बाद में यहाँ पे फिर से तेजी का माहौल बना, क्योंकि अदानी ग्रुप ने वो खंडन किया है the can की रिपोर्ट का।
उन्होंने यहाँ पे क्लियर कहा है कि सारी की सारी जो मैसेज ये जानकारी दी जा रही है वो सब गलत तरीके से दी जा रही है ताकि ग्रुप को नुकसान पहुंचाया जा सके। अब जैसे कि अदानी ग्रुप लगातार कोशिश तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन इतना ज़्यादा फैला हुआ उनका कारोबार है कि उसको समेटने में समय लग रहा है, उसको बहुत सारा उनका कर्ज अभी बकाया है। ऐसे में अदानी ग्रुप, उन्होंने जो अभी होलसिम कंपनी से एसीसी और अंबुजा सीमेंट कंपनी का अधिग्रहण किया, उसमें जो जुड़ी जो शर्त है उसमें फिर से वो बातचीत करना चाहते हैं, कुछ नेगोशिएशन करना चाहते हैं। फिलहाल अगर आप देखें तो उनको कर्ज पूरा चुकाना बाकी है और ये बातचीत करीब फोर बिलियन डॉलर के जो बकाया ऋण है उस पर हो सकती है। और आप देख सकते हो कि होलसिम से जो उन्होंने अधिग्रहण किया, अभी उनको पैसे पूरे चुकाए नहीं गए। सबसे बड़ी बात है कि थ्री बिलियन डॉलर का जो कर्ज है उसके लिए जो समय सीमा है वो अठारह महीने उसको बढ़ा के कम से कम पाँच साल या उससे अधिक करना चाहते हैं अदानी ग्रुप। और दूसरी तरफ अदानी समूह वन बिलियन मेजेनाइन लोन जो है वो पाँच साल के रीपेमेंट के साथ सीनियर सिक्योर्ड लोन में बदलने की भी मांग कर रहे हैं और वर्तमान में चौबीस महीने की मैच्योरिटी है इसकी। और आप देख सकते हो इसकी तरफ से अदानी ग्रुप की तरफ से तो इसकी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन जो खबरें निकल के आ रही है उसके हिसाब से आप देख सकते हो कि अदानी ग्रुप फिर से नेगोशिएशन करना चाहते हैं अपने लेंडर्स के साथ में। और दूसरी तरफ देखें जो लेंडर्स है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक और ड्यूस बैंक और बार्कलेज बैंक की तरफ से भी यहाँ पे इस मामले में कोई जानकारी नहीं दी गई है, उन्होंने अभी कोई जवाब नहीं दिया है। एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। अदानी ग्रुप बहुत बड़ा यहाँ पे इंडिया का ग्रुप है। एक समय ये आप देख सकते पूरे विश्व के धनी व्यक्तियों में तीसरे नंबर पे अदानी आ चुके थे, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो रिपोर्ट है कह रही है कि इंडिया के जो टॉप टेन टैक्स पेयर जो कंपनी है उसमें अदानी ग्रुप की एक भी कंपनी शामिल नहीं है। तो ये एक तरह से कहा जा रहा है कि इतना बड़ा घराना होने के बाद भी यहाँ पे टॉप टेन में जगह क्यों नहीं बनाई है अदानी ग्रुप ने, जबकि बहुत बड़ा इनका फैला हुआ कारोबार है और विश्व के तीसरे अमीर आदमी बन गए। तो यहाँ पे एक गौर करने वाली बात यह भी है कि अदानी ग्रुप की अलग अलग बहुत सारी कंपनियां हैं जिसमें उनका बिजनेस डाइवर्ट आप देखें तो डाइवर्ट किया गया है और उस वजह से देखें तो अलग अलग टैक्स चुकाए जाते हैं और इस वजह से भी उसका फ़र्क पड़ता है। क्योंकि ये जो रिपोर्ट निकल गया इसमें जो सबसे बड़े जो टैक्स पेयर के रूप में अगर आप देखें तो यहाँ पे सबसे ऊपर रिलायंस इंडस्ट्रीज दिखाई देगा, उसके बाद में आपको टाटा ग्रुप की टीसीएस दिखाई, फिर तीसरे नंबर पे आईसीआईसीआई बैंक है, फिर हिंदुस्तान यूनिलीवर, इन्फोसिस, उसके बाद आईटीसी, बजाज फाइनेंस, फिर लार्सन एंड टर्बो और उसके बाद एचसीएल टेक्नोलॉजी और उसके बाद अगर अंतिम देखें तो अल्ट्राटेक सीमेंट। तो इस लिस्ट में आपको अदानी ग्रुप की एक भी कंपनी शामिल नहीं दिखाई देगी जो टॉप टेन टैक्स पेयर है। तो इसके पीछे वजह यह भी है कि अदानी ग्रुप ने अपने अलग अलग कंपनी को बिजनेस को दस कंपनियों में डिवाइड किया हुआ है, उस वजह से जो टैक्स अलग अलग जाता है तो वो सारा साथ में जुड़ेगा। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री तो वो अकेली कंपनी है और उसी के बैनर तले सारी कारोबार है, उसी वजह से भी वो टैक्स के रूप में ये इस टॉप टेन में जगह नहीं बनाई, ये रीज़न हो सकता है। अब जैसे कि सरकार के ऊपर लगातार इल्ज़ाम लगा रहे हैं, अब सरकार की तरफ से जो राव इंद्रजीत सिंह है उनकी तरफ से बड़ा बयान दिया गया है, यहाँ पे संसद में जानकारी दी गई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ministry of state corporate affairs के राव इंदर सिंह राव ने जो कहा है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बारे में अदानी ग्रुप के ऊपर जो जांच है वो सेबी ऑलरेडी कर रही है, पूरे के पूरे मामले की जांच हो रही है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट इसकी जांच कर रही है, पूरा मैटर सुप्रीम कोर्ट के पास है, छह सदस्यों की कमेटी बनाई गई है, वो अच्छे से इसकी जानकारी ले रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट को पूरा अधिकार है, वो जिसे जिसे चाहे वो उनसे पूछताछ कर सकते हैं। सरकार से भी पूछेंगे तो हम भी जवाब देंगे। तो कुल मिला के इस मामले की पूरी की पूरी जाँच होने वाली है। बहुत कम समय यानी दो महीने में ही लगभग ये जाँच पूरी हो जाएगी और इसका नतीजा भी आएगा। तो कुल मिला के सरकार की तरफ से कहा गया है कि जिस तरह से विपक्ष इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि सरकार कुछ नहीं कर रही है, तो सरकार ऑलरेडी पूरा सहयोग कर रही है और जो भी सुप्रीम कोर्ट की जो एजेंसी जो बनाई गई कमेटी है वो जो भी पूछेंगे उसके सारे जवाब मिलने वाले हैं। तो कुल मिला के सरकार ने अपनी तरफ से क्लेरिफाइड किया गया कि किसी प्रकार से कोई फेवर नहीं किया जा रहा अदानी ग्रुप को और जो भी होगा कानून के तहत होगा और जो हमारी संस्था है वो पूरी तरह से इंडिपेंडेंट है, वो अपने हिसाब से फैसला ले सकती है। तो आप देख सकते हो कि एक पॉजिटिव माहौल बना है और इसी वजह से आज फिर से तेजी का माहौल बना है। लेकिन फिर भी इस तेजी को देख के आपको इसमें ये भ्रमित नहीं होना है। हो सकता है कि फिर एक निगेटिव रिपोर्ट आए, उसके बाद गिरावट हो। तो इस समय न्यूज बेस्ड काम पे चल रहा है अदानी ग्रुप में, इसीलिए आपको इस समय थोड़ा बच के रहना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.